नमस्कार दोस्तों, आप सभी का UPSTUDY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में बहुत बहुत स्वागत है। आज ही क्लास का हमारा टॉपिक होने वाला है कल करेला। तो करेले से संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं और अधिकतर क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और पूछे जा सकते हैं, उन्हीं के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आज ही क्लास आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले बात करते हैं हम करेले के बोटनिकल नेम की। तो करेले का बोटनिकल नेम है मोरमर्डिका चेंटेनेरिया चेरेंटेनिया और कुल की बात करें तो कुकरबीटेसी इसका कुल माना जाता है। करेले की खेती हेतु उपयुक्त गर्म जलवायु और नम जलवायु उपयुक्त मानी जाती है। यानी जो करेला होता है उसकी खेती के लिए अगर उपयुक्त जलवायु की बात करें तो गर्म जलवायु और नम जलवायु उपयुक्त मानी जाती है। तो अगर आज ये क्लास आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को स्किप ना करते हुए वीडियो के अंत में तक बने रहे। तो आज ही क्लास का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से करेले का पुष्प क्रम है, यानी जो करेला होता है उसका पुष्प क्रम किस प्रकार का होता है? एक लिंगी, उभयलिंगी, द्विलिंगी या सभी। तो करेले का पुष्पक्रम किस प्रकार का होता है? एक लिंगी होता है, उभयलिंगी होता है, द्विलिंगी होता है या सभी, यानी तीनों ही प्रकार का होता है। तो जो करेले का पुष्पक्रम होता है वो करेले के जो करेले का पौधा होता है उस पर पुष्प किस प्रकार के लगते हैं? उभयलिंगी पुष्प लगते हैं। तो बी राइट आंसर होगा, उभयलिंगी पुष्प लगते हैं करेले के पौधे पर उभयलिंगी पुष्प लगते हैं। अगला क्वेश्चन है, कुष्मांड कुल की सब्जियों में सबसे ज्यादा लोह तत्व किस सब्जी में पाया जाता है? जो कुष्मांड कुल की सब्जियां हैं जैसे कि खीरा हुआ, तरबूज हुआ, खरबूज हुआ, ककड़ी हुई, करेला हुआ, टिंडा हुआ, लौकी हुई, इन सभी में जो लोहा तत्व पाया जाता है वो किस सब्जी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो पहला ऑप्शन है खीरा, दूसरा ऑप्शन है लौकी, तीसरा ऑप्शन है टिंडा और चौथा ऑप्शन है करेला। तो कुष्मांड कुल की सब्जियों में सबसे ज़्यादा लोहा तत्व किस सब्जी में पाया जाता है? करेले की सब्जी में पाया जाता है। तो डी राइट आंसर होगा करेला। करेले की सब्जी में सर्वाधिक मात्रा में, यानी कुष्मांड कुल की सब्जियां होती हैं उनमें सबसे ज़्यादा लोहा तत्व पाया जाता है। तो डी राइट आंसर होगा करेला। अगला क्वेश्चन है, करेले में कड़वाहट किस तत्व के कारण होता है? यानी जो करेले की सब्जी होती है उसमें कड़वापन आता है तो वो किसके कारण होता है? लाइकोपिन, केरोटीन, मेमोडिसिन या सोलेनिन। तो कड़वाहट की बात करें करेले में तो किस तत्व के कारण होता है? लाइकोपिन। लाइकोपिन तो टमाटर में लाल रंग का कारण होने वाला तत्व माना जाता है। केरोटीन गाजर में पाया जाता है। मेमोडिसिन की बात करते हैं तो मेमोडिसिन के कारण जो करेले की फल होता है करेले का उसमें कड़वाहट पाया जाता है। किसके कारण? मेमोडिसिन के कारण। तो सी राइट आंसर होगा मेमोरडिसिन के कारण करेले की फसल में कड़वाहट पाया जाता है। बात करते हैं सोलेनिन की, सोलेनिन आलू से संबंधित तत्व है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से करेले की बुआई हेतु बीज दर कितनी रखी जाती है? तीन से चार के जी, छः से सात के जी, पाँच से चार के जी या एक से डेढ़ के जी। तो करेले की बुआई हेतु उपयुक्त बीज दर कितनी मानी जाती है? तो करेले की खेती अगर की जाती है और उपयुक्त बीज दर की बात करें तो चार से पाँच के जी उपयुक्त बीज दर मानी जाती है। तो सी राइट आंसर होगा, चार से पाँच के जी उपयुक्त मानी जाती है। करेले की बुआई हेतु अगर पौधे से पौधे की दूरी की बात करें तो एक पॉइंट पाँच से जी इंटू जीरो पॉइंट पाँच मीटर रखते हैं। पौधे से पौधे और पंक्ति से पंक्ति और पौधे से पौधे की दूरी जो रखी जाती है वो रखी जाती है एक पॉइंट पाँच और जीरो पॉइंट पाँच मीटर रखी जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से करेले की बुआई किस माह में की जाती है? जो करेला होता है उसकी सब्जी जो करेले की सब्जी होती है उसकी बुआई किस माह में की जाती है? सितंबर, अक्टूबर, फरवरी, मार्च, नवंबर, दिसंबर या जून जुलाई माह में। तो करेले की बुआई किस माह में की जाती है? या सितंबर अक्टूबर में की जाती है, फरवरी मार्च में की जाती है, नवंबर दिसंबर में की जाती है या जून जुलाई में। तो करेले में बुआई किस माह में की जाती है? करेले में बुआई की जाती है फरवरी मार्च माह में। तो बी राइट आंसर होगा फरवरी मार्च। लगभग लगभग कुष्मांड कुल की जो सब्जियां होती है उनकी बुआई फरवरी मार्च माह में ही की जाती है। अगला क्वेश्चन है, पूसा दो मौसमी किस सब्जी की किस्म है? लौकी, खीरा, टमाटर या करेला। तो जो पूसा दो मौसमी किस्म है वो किसकी किस्म है? लौकी। तो लौकी की तो ये पूसा दो मौसमी किस्म नहीं है। खीरे की बात करें तो खीरा की भी उपयुक्त किस्म नहीं है पूसा दो मौसमी। टमाटर की भी उपयुक्त किस्म नहीं है। तो राइट आंसर होगा डी, डी करेला। जो पूसा दो मौसमी है वो करेला की उपयुक्त किस्म मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से करेले की किस्में कौन कौन सी है? अर्का हरिती, कल्याणपुर सोना, पूसा दो मौसमी या सभी। तो इन चारों में से करेले की किस्म कौन सी है? अर्का हरित भी करेले की उन्नत किस्म मानी जाती है, कल्याणपुर सोना भी करेले की किस्म मानी जाती है और पूसा दो मौसमी भी करेले की उन्नत किस्म मानी जाती है। तो डी राइट आंसर होगा सभी। ये तीनों ही करेले की उपयुक्त किस्म मानी जाती है। तो करेले से संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे और अधिकतर क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके और पूछे जा सकते हैं इस टॉपिक से, उन्हीं के बारे में डिस्कशन किया गया है। तो अगर आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.